विधानसभा चुनाव से ठीक पहले पुलिस ने नशे के कारोबार पर बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने छत्तीसगढ़ उत्तर प्रदेश की सीमा पर धनवार चेक पोस्ट नाके में वाहन चेकिंग के दौरान एक कार से दो लाख बासठ हजार के प्रतिबंधित नशीली दवा को बरामद करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस एसपी डॉक्टर लाल उमेंद्र ने बताया कि आरोपी के द्वारा उत्तर प्रदेश के बनारस से इन प्रतिबंधित दवाओं की खेप को छत्तीसगढ़ के कोरिया में खपाने की तैयारी थी। पुलिस द्वारा जब्त की गई प्रतिबंधित दवाओं में सिरप और कैप्सूल शामिल है। इसके साथ ही पुलिस ने दो लाख की नशीली दवाओं समेत कार को जब्त भी कर लिया है, जिसकी कीमत लगभग पाँच लाख आंकी गई है।